रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा। थक के न बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो कैसे हो TGT Hindi screening exam की तैयारी करने वाले बच्चों? उम्मीद है आप लोग अपनी तैयारी में लगे हुए होंगे, ठीक है। तो आप लोगों का एक कॉमन सा डाउट बार बार आ रहा था कि आपने NCERT को पढ़ना है या नहीं। तो इस बात को मैं भी मानती हूँ कि आपके सिलेबस में नहीं लिखा हुआ है कि आपने NCERT को पढ़ना है, लेकिन ये तो साधारण सी बात है कि आप लोग हिंदी साहित्य को पढ़ रहे हैं और NCERT में जो भी रचनाएं लगी हुई हैं, चाहे किसी कवि की है, लेखक की है, ठीक है, निबंध है, उपन्यास का हिस्सा है, कुछ भी है, वो हिंदी साहित्य से ही तो है ना। तो आपने बस इतना काम करना है कि नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ, ट्वेल्थ की भी हो सके तो जो मेन मेन कवि हैं आपने हिंदी साहित्य में उनको पढ़ ही तो रहे हो, बस इतना करना है, उनकी जो रचनाएं NCERT में दी हुई हैं एक नज़र उनमें से निकाल लीजिएगा तो काम ख़त्म। अगर ऐसी कोई रचना पूछ ली जाए तो आप आंसर कर पाओ। और दूसरा जो डाउट है वो आता है कि आपके सिलेबस में एक लास्ट में लाइन लिखी हुई है जिसमें लिखा है हिंदी गद्यांश और पद्यांश, तो आपने उसमें क्या पढ़ना है, ठीक है। तो आपने हिंदी नाटक का विकास पढ़ना अच्छे से, हिंदी उपन्यास का विकास पढ़ना है जो हम पढ़ चुके हैं, और हिंदी कहानी का विकास पढ़ना है। इसके अलावा हिंदी जो गद्य है उसकी और भी विधाएँ होती हैं, जैसे रेखा चित्र हो गया, ठीक है, संस्मरण हो गया, रिपोर्ताज हो गया, और इसके अलावा भी एकांकी हो गया, निबंध हो गया, वो रह रही है ना, तो वो भी आपने देखनी है। इसी प्रकार से हिंदी पद्यांश में भी कविता हो गई, गज़ल हो गई, काव्य खंड हो गए, मतलब कि उसमें महा काव्य कौन सा है, खंड काव्य कौन सा है, प्रबंध काव्य कौन सा है, चंपू काव्य, मतलब मेन मेन चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। इसके अलावा कुछ बच्चों का प्रश्न है कि पेपर जल्दी डेट आ गई, पहले तो भर्ती लटक रही थी आपको पता ही है, और जब डेट आई तो अचानक एक मंथ पहले आपको डेट का पता चला भी तैयारी नहीं हो रही है। ऐसा कुछ नहीं है, जो हमारा तैयारी के लास्ट दिन होते हैं ना, लास्ट वीक होता है हमारे पेपर का, वही हमें सिलेक्शन देता है, दिलाता है, उसमें ही हमें अच्छे से पढ़ना होता है। उसमें आपके अभी चार दिन बाकी हैं, कहने को ये चार दिन बाकी हैं, लेकिन एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे होते हैं, और एक घंटे में क्या होता है, साठ मिनट होते हैं। तो आप इनको बहुत अच्छे तरीके से चार दिनों में अपनी सारी रिवीजन कर लीजिए, और इसी रिवीजन के द्वारा ही हमें अपने क्वेश्चन का जो आंसर मिलता है, क्योंकि लास्ट में जो हम रिवीजन करते हैं। इसके लिए आप थोड़ी सी अपने घर से सपोर्ट ले सकते हैं, अपने फैमिली मेम्बर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि ये जो चीज़ें होती हैं ये हमारे व्यवहार पर ही डिपेंड करती हैं। अगर हम अपने किसी घर के मेंबर को ये कहें कि मेरा पेपर है ये काम तुम कर लो, तो ऐसा नहीं होता। आप थोड़ा सा प्लीज़ कह के कहिए कि थोड़ा सा मेरा पेपर है, इस प्रकार से हेल्प के लिए, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपके घर वाले आपकी हेल्प नहीं करेंगे, तो आपका मतलब कि सपोर्ट करेंगे, आपकी तैयारी अच्छी से हो जाएगी। और रही बात आपके खुद की थोड़ी सी आप भी कर सकते हैं, जैसे आप फ़ोन से थोड़ी सी दूरी बना सकते हैं। आजकल सोशल मीडिया का टाइम है तो फ़ोन भी आपका टाइम ले लेता है। आप कुछ दिन मत देखिए कि किसने क्या स्टेटस लगाया है, बस आपका जब पेपर अच्छा हो जाएगा तो आप अपना स्टेटस लगाइएगा, क्योंकि सीधा रिटन टेस्ट के बाद ही आपकी ज्वाइनिंग है, मतलब कि कोई इंटरव्यू वगैरह कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। इसके अलावा आप आजकल फ़ोन से पढ़ते हैं ज़्यादातर बच्चे, क्या करना है आपने, आपने किचन में रोटी वगैरह जो लेडीज़ हैं बनाती हैं तब भी अपना फ़ोन पास रख सकते हैं। और जब मैंने पेपर की तैयारी की है तो मेरे हाथ में झाड़ू होता था एक तरफ, दूसरी तरफ फ़ोन होता था। ऐसे मतलब कि आपका अपना समय है। इसके अलावा आपने क्या करना है कि आज सताईस तारीख तक आपको लेट नाइट तक भी आप पढ़ सकते हैं, चौबीस घंटे में चार पाँच घंटे भी सो लेंगे तो भी काम चलेगा। लेकिन अट्ठाईस तारीख को अपने अपनी नींद को पूरा करना है, क्योंकि उनतीस को जो पेपर है आपका इवनिंग है, कहीं ऐसा ना हो कि अट्ठाईस को भी आप लेट सोएं और उनतीस को पेपर के टाइम आपको नींद आने लग जाए। तो आज का बस मेरा यही मोटिवेट आपको करने का समय था कि ये चार दिन ही आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। तो आप अच्छे से मेहनत करके अपना पेपर अच्छा सा कीजिए और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आपका पेपर अच्छा होगा, मेरी दुआएं आपके साथ हैं, ठीक है। तो अभी भी चार दिन जो रह रहे हैं उसमें भी हम बहुत सारा पढ़ लेंगे, जो चीज़ें मेन है जहाँ से प्रश्न आने की संभावना रहेगी तो उन चीज़ों को देखेंगे। वैसे जो विधाएँ हैं जैसे निबंध हो गया, रिपोर्ताज, उनको मैं आज की क्लास में करवाने की कोशिश करूँगी। इसके अलावा जो भी आपकी क्वेरी होगी तो आप कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। तो मेरी शुभकामनाएं आपके साथ एक बार मैं फिर से बोल रही हूँ, तो आप बस अपनी तैयारी में लग जाइए। चार दिन को चार महीनों जितना, चार दिनों में चार महीनों जितना पढ़ लीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।